जय हिंद साथियों, आज की इस वीडियो में हम करेंगे hindi का test series जो सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, किसी स्पेशल एक के लिए नहीं, सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा और टेस्ट लगाइएगा जिससे आपका अंदाज लग सके कि हम कितने हल कर पा रहे हैं। आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए पहला प्रश्न है, hindi किस भाषा परिवार की भाषा है? ए ऑप्शन दिया है भारोपी, बी ऑप्शन दिया है द्रविड़, सी ऑप्शन दिया है ऑस्ट्रिक और डी ऑप्शन दिया है चीनी। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन, भारोपी परिवार की। यानी hindi किस भाषा परिवार की भाषा है? तो भारोपी परिवार की। यही करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। यहाँ आप समझ लीजिए, hindi, अंग्रेजी, रूसी, फ्रांसीसी, पंजाबी, नेपाली, इन सभी को मिलाकर भारोपी परिवार का भाषा बोला जाता है। बता दिए हैं, भारोपी परिवार की भाषा बोल सकते हैं hindi, अंग्रेजी, रूसी, फ्रांसीसी, पंजाबी, नेपाली, इन सभी को मिलाकर भारोपी परिवार का भाषा बोला जाता है। आइए नेक्स्ट प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। दूसरा प्रश्न है, भारत में सबसे अधिक बोले जाने वाली भाषा कौन सी है? इसको तो आप इंपोर्टेंट कर लीजिएगा। भारत में सबसे अधिक बोले जाने वाली भाषा कौन सी है? ए ऑप्शन दिया है hindi, बी ऑप्शन दिया है संस्कृत, सी ऑप्शन दिया है तमिल, डी ऑप्शन दिया है उर्दू। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, भारत में सबसे अधिक बोले जाने वाली भाषा कौन सी है? तो hindi है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा hindi, ऑप्शन नंबर ए। यही बात करें कि विश्व में सबसे अधिक बोले जाने वाली भाषा कौन सी है, तो विश्व की बात करें तो आपका हो जाएगा चीनी की मंदारिनी भाषा। यहाँ ध्यान दीजिएगा, प्रश्न पूछेगा कि विश्व में सर्वाधिक बोले जाने वाली भाषा कौन सी है, तो आपका आंसर हो जाएगा चीनी की मंदारिनी भाषा है। ठीक है, अब यहीं पर बोल दे कि भारत में दूसरे नंबर पर सबसे अधिक बोले जाने वाली भाषा, दूसरे नंबर की बात करें कि भारत में दूसरे नंबर पर बोले जाने वाली सबसे अधिक भाषा कौन सी है, तो आपका आंसर हो जाएगा बांग्ला। कौन सी है? तो बांग्ला है। यहाँ ध्यान दीजिएगा, प्रश्न पूछेगा कि भारत में सबसे अधिक बोले जाने वाली भाषा कौन सी है, तो आपका आंसर हो जाएगा hindi. प्रश्न पूछेगा कि भारत में दूसरे नंबर पर सबसे अधिक बोले जाने वाली भाषा कौन सी है, तो आपका आंसर हो जाएगा बांग्ला। आइए नेक्स्ट प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, hindi भाषा का जन्म हुआ है। ए ऑप्शन दिया है अपभ्रंश से, बी ऑप्शन दिया है लौकिक संस्कृत से, सी ऑप्शन दिया है पाली संस्कृत से, डी ऑप्शन दिया है वैदिक संस्कृत से। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए अपभ्रंश से। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अपभ्रंश से। यहाँ देख लीजिए, एक पॉइंट आपको नोट डाउन करा रहे हैं, इसे नोट डाउन कर लीजिएगा। यहाँ से प्रश्न बनेगा सजाने के लिए, लिख लीजिए। देखिए hindi का विकास कैसे हुआ, तो देखिए संस्कृत से मिलकर, संस्कृत के बाद से पाली आया, यानी संस्कृत के बाद पाली, उसके बाद प्राकृत, इसके बाद आया अपभ्रंश, इसके बाद आया अहवट और इस उसके बाद आया हिंदी, उसके बाद आया हिंदी। तो ये है हिंदी का विकास क्रम। तो देखिए अहवट कहीं कहीं नहीं देता है, अहवट जो है कहीं कहीं नहीं देता है, डायरेक्ट अपभ्रंश के बाद हिंदी दे देता है। तो यही प्रश्न पूछा है कि हिंदी भाषा का जन्म हुआ है तो किस भाषा से, तो अपभ्रंश भाषा से। यदि हिंदी का विकास क्रम पूछे तो देखिए विकास क्रम का सही क्रम है संस्कृत, पाली, प्राकृत, अपभ्रंश, अवट, हिंदी। यह कभी-कभी सजाने के लिए भी देता है, जैसे दे देगा प्राकृत, पाली, अपभ्रंश, संस्कृत, हिंदी। प्रश्न पूछेगा इसे सही क्रम में सजाइए, तो ध्यान दीजिएगा प्रश्नों को घुमा सकते हैं। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। चौथा प्रश्न है, निम्न में से कौन सी बोली अथवा भाषा हिंदी के अंतर्गत नहीं आती है? ए ऑप्शन दिया है कनौजी, बी ऑप्शन दिया है बांगरू, सी ऑप्शन दिया है अवधी, डी ऑप्शन दिया है तेलुगु। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी तेलुगु। जो तेलुगु है ना यह हिंदी भाषा के अंतर्गत नहीं आती है। जो तेलुगु भाषा है यह हिंदी भाषा के अंतर्गत नहीं आती है, ध्यान दीजिएगा। आइए नेक्स्ट प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं, अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। पांचवा प्रश्न है, हिंदी की विशिष्ट बोली ब्रज भाषा किस रूप में सबसे अधिक प्रसिद्ध है? ए ऑप्शन दिया है राजभाषा, बी ऑप्शन दिया है तकनीक भाषा, सी ऑप्शन दिया है राष्ट्रभाषा और डी ऑप्शन दिया है काव्य भाषा। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी काव्य भाषा। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी काव्य भाषा। हिंदी की विशिष्ट बोली ब्रजभाषा को किस रूप में जानते हैं? तो काव्य भाषा के रूप में जानते हैं। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। छठा प्रश्न है, भारतवर्ष में हिंदी को आप किस वर्ग में रखेंगे? यहाँ देखिए इसको इंपोर्टेंट कर लीजिएगा। बहुत सारे बच्चे क्या है कि ऑप्शन नंबर इसका देखिए क्या मारेंगे, कंफर्म कर लीजिएगा। देखिए ऑप्शन दे रहे हैं, ए ऑप्शन दिया है राजभाषा, बी ऑप्शन दिया है राष्ट्रभाषा, सी ऑप्शन दिया है विभाषा और डी ऑप्शन दिया है तकनीक भाषा। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए राजभाषा। यहाँ ध्यान दीजिएगा, भारतवर्ष में हिंदी को आप किस वर्ग में रखेंगे? तो राजभाषा के वर्ग में रखेंगे। देखिए जो हिंदी है ना, हमारे देश का राष्ट्रीय भाषा नहीं है, हमारे देश का राजभाषा हिंदी है, न कि राष्ट्रभाषा हिंदी है। ध्यान दीजिएगा, हिंदी कौन सी भाषा है भारत की? तो राजभाषा है, नहीं कि राष्ट्रभाषा है। ध्यान दीजिएगा, बहुत सारे बच्चे राष्ट्रभाषा पर मार देते हैं, लेकिन यह गलत हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं।
सातवां प्रश्न है, ढूंढाड़ी बोली है, इसको तो मैं पढ़ा रखा हूँ ऑलरेडी। ए ऑप्शन दिया है पश्चिमी राजस्थान की, बी ऑप्शन दिया है पूर्वी राजस्थान की, सी ऑप्शन दिया है दक्षिणी राजस्थान की और डी ऑप्शन दिया है उत्तरी राजस्थान की। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, पूर्वी राजस्थान की। हम पढ़ा दिए हैं जो बोलियाँ हैं भारत में वह, वह हम सब ऑलरेडी आपको पढ़ा दिए हैं। जो उप बोलियाँ हैं सबको हम डिटेल पढ़ाए रखे हैं, तो वह सब वीडियो मेरे प्ले लिस्ट में पड़ा है, आप वहां पर जाकर देख सकते हैं। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं, आठवां प्रश्न देखते हैं। आठवां प्रश्न है, ब्रज बोली नाम से जानी जाती है, यानी ब्रज बोली के नाम से कौन सी भाषा जानी जाती है? तो ए ऑप्शन दिया है पंजाबी, बी ऑप्शन दिया है मराठी, सी ऑप्शन दिया है गुजराती और डी ऑप्शन दिया है पुरानी बांग्ला। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, पुरानी बांग्ला। पुरानी बांग्ला को ब्रज बोली के नाम से जाना जाता है। नौवां प्रश्न है, निम्न में से कौन सी भाषा देवनागरी लिपि में लिखी जाती है? ए ऑप्शन दिया है गुजराती, बी ऑप्शन दिया है उड़िया, सी ऑप्शन दिया है मराठी और डी ऑप्शन दिया है सिंधी। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, मराठी। निम्न में से कौन सी भाषा देवनागरी लिपि में लिखी जाती है? तो मराठी लिखी जाती है और हिंदी भी लिखी जाती है। ऐसे बहुत सारे भाषा हैं जो देवनागरी लिपि में लिखी जाती हैं, लेकिन गुजराती नहीं लिखी जाती हैं, उड़िया नहीं लिखी जाती है और सिंधी नहीं लिखी जाती है। अगले नेक्स्ट प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं और आज का अंतिम प्रश्न रहेगा इस वीडियो का। प्रश्न संख्या दसवां है, एक मनई के दुई बेटवे रहीन, ओहमा लहरा अपने बाप से कहिस, दादा धन मा जवन हमर बखरा लागत होय तवन हमको दे दे। यह अवतरण हिंदी किस बोली में है? इसे इम्पोर्टेंट कर लीजिएगा, ये सीधे सीधे आपके पेपर में छप सकता है। ए ऑप्शन दिया है भोजपुरी, बी ऑप्शन दिया है कनौजी, सी ऑप्शन दिया है अवधी, डी ऑप्शन दिया है खड़ी बोली। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अवधी। यह किस भाषा की है? तो अवधी की, यानी ये जो लिखा गया है यह किस भाषा में लिखा गया है? तो अवधी में लिखा गया है। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, फिर अगले नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।